नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Age of Vijayanagar and the Bahmanids के बारे में बात हो रही है। चैप्टर नंबर नाइन है मिडल हिस्ट्री सतीश चंद्रा किताब का। यहाँ पे Bahmani Kingdom के बारे में बात करेंगे। Bahmani Kingdom कैसे एक्सपैंड हुआ और कैसे ये डिसइंटीग्रेट हुआ, और इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रूलर था जिसका नाम था Mahmud Gawan. Mahmud Gawan सीधे सीधे सुल्तान नहीं था, लेकिन प्राइम मिनिस्टर था, और लिटरली इन्होंने राज किया है बहमानी पॉलिटिक्स के ऊपर। एंड में इस Mahmud Gawan को एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा, मार दिया जाएगा, सत्तर साल की उम्र का जब भी होगा सुल्तान के द्वारा इसके खिलाफ पॉलिटिक्स करके। तो ओवरऑल ये जो पूरी की पूरी कहानी है इसको यहाँ पे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। थोड़ी बहुत कहानी Bahmani Kingdom की मैं पिछली वीडियो में ऑलरेडी बात कर चुका हूँ। विजयनगर अंपायर के समय पे कैसे देवराया टू ओवरऑल Fizur Shah Bahmani के साथ लड़ रहा था। Fizur Shah Bahmani की आपकी देवराया वन के साथ जो लड़ाई थी, Fizur Shah Bahmani का जो टेन्योर था that was from 1397 to 1422। काफी जबरदस्त रूलर था। आप अगर बात करो Fizur Shah Bahmani की, रिलीजियस साइंसेस भी इसको आती थी, कुरान के बारे में काफी कुछ जानता था, मुस्लिम ज्यूरिस्प्रूडेंस, मुस्लिम लॉ के बारे में इसको काफी कुछ पता था, और साइंस में भी अच्छी खासी रुचि थी। बॉटनी, ज्योमेट्री, लॉजिक, इसके बारे में अच्छा खासा पता था आपका Fizur Shah Bahmani को। एक जबरदस्त कैलीग्राफिस्ट था। जानते हैं ना कैलीग्राफिस्ट क्या होता है? वो जो सुंदर सुंदर अक्षर बना के लिखते नहीं, उनको आप कैलीग्राफिस्ट बोलते हैं। कैलीग्राफी मतलब आर्ट ऑफ राइटिंग, जबरदस्त सुंदर तरीके से लिखना, इसको कैलीग्राफी बोलते हैं। तो अच्छा कैलीग्राफिस्ट था Fizur Shah Bahmani. पोएट था, क्योंकि कभी कभी एक्सटेम्पोर वर्सेस को कंपोज करता था। कहते हैं ना कि बैठे बैठे कुछ लोग कविता बना देते हैं, तो ये करता था आपका Fizur Shah Bahmani. फरिश्ता के हिसाब से Fizur Shah Bahmani को पर्शियन भी आती थी, अरबिक भी आती थी, टर्किश भी आती थी, तेलुगु भी आती थी, कन्नड़ भी आती थी, मराठी भी आती थी। आज की डेट में एक भाषा सीख लो तुम हिंदी अंग्रेजी के अलावा, वो मुश्किल है। ये Persian, Arabic, Turkish, Telugu, Kannada, Marathi सब जानते थे। तो भाई मतलब अच्छा खासा पढ़ा लिखा इंसान था। बहुत सारी वाइफ्स थी उस समय पे, बहुत सारी वाइफ्स होना कोई बड़ी बात नहीं। इसके हरम में बहुत सारी वाइफ्स थी, अलग अलग कंट्रीज की अलग अलग रीजन्स की वाइफ्स थी। और ऐसा बोला जाता था कि अपनी वाइफ से उनकी भाषा में बात करता था Fizur Shah Bahmani. तो टर्किश वाइफ होगी तो टर्क में बात करेगा, अरेबिक हो गए तो अरेबिक में बात करेगा, ईरान की होगी तो पर्शियन में बात करेगा, अगर साउथ इंडिया की कोई लोकल वाइफ होगी तो उसके रीजन के हिसाब से कन्नड़, तेलुगु, मराठी में बात करेगा। Fizur Shah Bahmani कल्चरली बहुत रिच था अपने दिमाग से, तो वो डेक्कन को कल्चरल सेंटर बनाना चाहता था पूरे भारत का। और आप देखोगे कि जो डेक्कन वाला इलाका था जहां पे Fizur Shah Bahmani राज कर रहा था, Bahmani Kingdom वाला, ये वैसे भी इंडियन सब कॉन्टिनेंट का आप कह सकते हो सेंट्रल पार्ट है। ओके, फिर आप देखेंगे कि दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ। ऑलरेडी जिस इलाके में यहाँ पे Fizur Shah Bahmani राज कर रहा था, इसको मोहम्मद बिन तुगलक ऑलरेडी खासा डेवलप कर चुका था। उसके आगे डेवलप करना शुरू किया Fizur Shah Bahmani ने। दिल्ली सल्तनत कमजोर पड़ चुका था, तो दिल्ली सल्तनत के रूलर्स का इंटरफेरेंस ऑलमोस्ट खत्म हो चुका था। और दिल्ली सल्तनत के अंदर काम करने वाले जो पढ़े लिखे रसूखदार लोग थे, वो दिल्ली से डेक्कन की तरफ आ रहे थे। डेक्कन में इनको नौकरी दी किसने? Fizur Shah Bahmani ने। बहुत सारे लर्न मैप लर्नमेंट जो पढ़े लिखे लोग थे ईरान और इराक के, वो भी आए और Bahmani Kingdom में उनको खुले दिल से स्वागत किया किसने? आपका Fizur Shah Bahmani ने। फिरोज शाह बहमानी का ये मानना था, इस ये कहता था कि भाई जो राजा होते हैं उस राजा को अपने चारों तरफ रखना चाहिए लर्न्ड और मेरिटोरियस मैन को, क्योंकि जब राजा लर्न्ड और मेरिटोरियन मैन अलग अलग कंट्रीज के अपने चारों तरफ रखेगा तो इन मेरिटोरियस मैन को पता होगा कि जिस जिस कंट्री से आए हैं वहां पे अच्छी चीज क्या है, और वो अच्छी चीज राजा को बताएंगे और राजा फिर उन अच्छी चीज को अपने यहाँ पे इंप्लीमेंट करेगा। तो दुनिया की जो सबसे अच्छी अच्छी चीजें हैं वो राजा के डोमेन में आ जाएंगे। इस प्रकार का थॉट प्रोसेस था फिरोज शाह बहमानी का। तो लगातार फिरोज शाह बहमानी लर्न्ड मैन जो कि अलग अलग दुनिया के हिस्सों में थे उनको अपने पास रखता था, उनसे चीजों को सीखने की कोशिश करता था और उसके बेसिस पे अपने एडमिनिस्ट्रेशन को एफिशिएंट करने की कोशिश करता था। एक जबरदस्त अप्रोच। ऑलमोस्ट पूरा का पूरा इसका टाइम रात के 12 बजे तक ये डिवाइंस, पोएट्स, हिस्ट्री के रिसाइटर्स, इन सब के साथ बैठा रहता था। ये सब इसके कोर्टियर्स थे, बहुत कुछ सीखता रहता था। ओल्ड और न्यू टेस्टामेंट इसने पढ़ रखे थे, क्रिश्चियनिटी के डॉक्यूमेंट्स, हर रिलीजन के बेसिक टेनेट्स को मांगता था। ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम था, मुस्लिम धर्म में इसकी बड़ी मान्यता थी और बहुत भरोसा था इसको मुस्लिम धर्म में। He was a devout Muslim, but problem ये थी कि शराब बहुत पीता था। He was fond of drinking wine और लिसनिंग टू म्यूजिक। सबसे खास बात यहाँ पे फिरोज शाह बहमानी की ये भी है कि इसने अच्छी खासी तादाद में हिंदूज को अपने एडमिनिस्ट्रेशन में जगह दी। ये रिलीजियस बाइकॉट नहीं था, इसने सेक्युलर पॉलिसी के हिसाब से राज किया और तभी इसका जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो उतना एफिशिएंट हो पाया। जो डेक्कनी ब्राह्मण्स थे ना, उनको खासा कर औकात मिली फिरोज शाह बहमानी के समय पे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, बहुत मदद मिलती है। वीडियो को लाइक और कमेंट करके इसका एंगेजमेंट बढ़ाएं, हो सके तो ज्वाइन बटन दबाएं, उससे काफी मदद मिलती है। मैं वीडियोस कभी पेड नहीं करूंगा, आप ज्वाइन बटन दबा कर करिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, telegram group ज्वाइन कर लीजिए। तो जो डेक्कनी हिंदूज थे, जो डेक्कनी ब्राह्मण्स थे, वो भी अच्छे खासे ताकतवर हुए। ओवरऑल रिलीजियस बाइकॉट नहीं था और इसीलिए एडमिनिस्ट्रेशन को चलाना यहाँ पे काफी आसान रहा फिरोज शाह बहमानी के लिए, क्योंकि जो हिंदूज भी थे उसको भी फिरोज शाह बहमानी के राज पे भरोसा था और डेक्कनी हिंदूज ने भी अपनी पोजीशन बनाई। क्योंकि बात यह थी कि फिरोज शाह बहमानी बाहर के इलाके के लोगों को भी अपने एडमिनिस्ट्रेशन में बुला रहा था। अभी बाहर के इलाके, कोई ईरान से आ रहा है, कोई पर्शिया से आ रहा है, कोई अफगानिस्तान से आ रहा है, कोई आपका सेंट्रल एशिया से आ रहा है। अब ये लोग अगर आएंगे और एडमिनिस्ट्रेशन में इंपॉर्टेंट जगहों पर बैठेंगे तो जो लोकल लोग हैं, जो लोकल डेक्कन हिंदूज हैं और ब्राह्मण्स हैं, उनको लगेगा ना कि भाई बाहर से लोग आ रहे हैं और हमारे इलाके में आके बैठ रहे हैं, तो वो लोग चाहेंगे कि हम भी अपनी औकात बनाएं। एक प्रकार का कंपटीशन होगा और उस कंपटीशन में हर इंसान बेस्ट परफॉर्म करने की कोशिश करेगा और जितना इंसान बेस्ट परफॉर्म करेगा उतना ही रूलर के लिए अच्छा, राज के लिए अच्छा। फिर ये जो डेक्कनी ब्राह्मण्स थे जो कि आपके फिरोज शाह बहमानी के राज में थे, ये रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन देखते थे, मतलब कितना टैक्स इकट्ठा हुआ, ये सब तरीके की चीजें ये लोग यहाँ पे देखा करते थे। फिर ये जो फिरोज शाह बहमानी था, इसने एस्ट्रोनॉमी को भी काफी बढ़ाने की कोशिश की। साइंटिफिक आदमी था, साइंस वगैरह में इसको काफी इंटरेस्ट थी, एस्ट्रोनॉमी को बढ़ाया, ऑब्जर्वेटरी बनवाई दौलताबाद में। दौलताबाद का काफी डेवलपमेंट हुआ, मोहम्मद बिन तुगलक ने भी दौलताबाद को डेवलप किया। बाद में जो भी आपके Bahmani Kingdom के रूलर्स आए, खासकर फिरोज शाह बहमानी, इसने भी दौलताबाद का काफी डेवलपमेंट किया। फिर कुछ principal ports of the kingdom थे जैसे चौल एंड ढबोल, इनको खास कर डेवलप करने में फिरोज शाह बहमानी ने रोल प्ले किया प्ले किया। फिरोज शाह बहमानी को पता था कि ट्रेड का क्या पोटेंशियल है, अगर बाहर की दुनिया से अपना कनेक्ट बना के रखोगे तो उसके क्या पॉजिटिव इकोनॉमिक लॉजिक हैं, ये सब बातें फिरोज शाह बहमानी को पता थी, इसलिए उसने इंटरनेशनल ट्रेड को यहाँ पे प्रमोट किया। ट्रेडिंग शिप्स पर्शियन गल्फ से और रेड सी से आते थे, ओके, लग्जरी गुड्स लेके आया करते थे from different parts of the world Bahmani kingdom के समय पे। फिर जो Fizur Shah Bahmani था, फिरोज बहमानी, ये फिरोज बहमानी ने बेरार की तरफ अपने अंपायर को एक्सपेंड करने की कोशिश की। अब समझिए, इसका थोड़ा बहुत एक्सपेंशन शुरू होगा तब चीजें थोड़ी प्रॉब्लमेटिक होनी शुरू हो जाएंगी। अब एक बेसिक आइडिया मैं आपको देता हूं। मान लीजिए ये इंडिया है, इंडिया में यहां पे ओवरऑल आप कह लो बहमानी सल्तनत है। अगर यहां पे है आपका देवगिरी जिसको आप दौलताबाद बोलते थे, अगर मान लो यहां पे है आपका देवगिरी जिसको आप बोलते हो दौलताबाद, तो अगर आप इससे ईस्ट की तरफ जाओगे तो यहां पे कहीं पे आएगा आपका बेरार, ठीक है भाई, यहां पे कहीं पे आएगा आपका बेरार। उसके बाद अगर आपको यहां से वारंगल को कोट करना है तो वारंगल आप कह सकते हो कि somewhere here Warangal will come, okay, this will be Warangal. फिर यहां से अगर आपको गोलकोंडा को ट्रेस करना है तो इससे थोड़ा नीचे इस तरफ अगर आप जाओगे तो यहां पे होगा गोलकोंडा। मैं आपको हल्का फुल्का आइडिया दे रहा हूं। तो ये अगर है आपका, ध्यान दीजिएगा, ये है अगर आपका देवगिरी दौलताबाद, तो ये वाला जो पर्टिकुलर पॉइंट है जहां पे मैं अभी मार्क कर रहा हूं, ये हो जाएगा आपका क्या, बेरार। इसके साउथ में आएंगे तो वारंगल, इसके और साउथ में आएंगे तो गोलकोंडा। फिर अगर मैं आपको बता दूं एक दो जगहें अभी और आएंगी, जैसे कि एक चीज, एक जगह है आपकी बिदार, ठीक है, तो बिदार किस तरफ होगा, तो Bidar will be somewhere here, यहां पे होगा आपका बिदार। अब आप बोलोगे कि सर ये लोकेशंस क्यों बता रहे हो, बेरार की, बिदार की, वारंगल की, गोलकोंडा की, उसकी रीजन ये कि ये पहले भी आए हैं डिस्कशंस में, मैंने आपको मैप पे भी दिखाया था और थोड़ा यहाँ पे भी डिस्कशंस पे आ रहे हैं। तो अब दौलताबाद यहां था, अभी दौलताबाद से वो गया बेरार की तरफ, तो आप लोग बोलोगे ना कि सर ये बेरार किस तरफ है, तो मैंने आपको नक्शे पे हल्का फुल्का दिखा दिया। तो शुरुआत में फिरोज, ये जो Bahmani Kingdom था बड़ा नहीं था, इसको धीरे धीरे एक्सपेंड किया है फिरोज बहमानी ने। तो फिरोज बहमानी दौलताबाद से गया बेरार की तरफ। बेरार का जो राजा था गोंड राजा नारसिंह राय ऑफ केरला, उसको यहाँ पे हराया। फिर आप देखोगे कि 40 elephants, 5 mounts of gold, 50 mounts of silver, ये सब दिए गए फिरोज बहमानी को। फिर ये जो राय था आपका खेरला, राय ऑफ खैरला, इसकी डॉटर की भी शादी कराई गई Fizur Shah Bahmani के साथ। तो ऐसा होता है कि भाई ये Fizur Shah Bahmani Muslim rulers attack करते थे, कोई हिंदू रूलर हार गया तो हिंदू रूलर ने उसकी सुजरैनिटी एक्सेप्ट कर ली, उसको थोड़ा बहुत पैसा वैसा गिफ्ट में कर दिया और अपनी बेटी भी दे दी कि चलो भैया जाओ शादी वादी कर लो, मजे करो। तो ये सब चीजें उस समय पे काफी चलती थी।
लेकिन मैं आपको बता दूं, मैरिज, गिफ्ट देना, ओवरऑल सुजरेनिटी को एक्सेप्ट कर लेना, ये परमानेंट पॉलिटिकल सॉल्यूशंस नहीं थे, ये टेम्परेरी पॉलिटिकल सॉल्यूशंस थे जो कि एक या दो या तीन चार साल, पांच साल, छह साल मैक्सिमम तक शांति रख सकते थे। बाद में आप देखोगे शांति कैसे ना कैसे करके बिगड़ जाती थी। तो इन सब चीजों करने के बाद जो खेरला नाम की जगह थी नरसिंह को वापस कर दी गई और नरसिंह को फिर किंगडम का अमीर बना दिया गया। अब जब तक एक अमीर, देखिए अकबर ने भी बहुत सारे गवर्नर्स बनाए हैं, गवर्नर आप बना दो और वो गवर्नर आपके बिहाफ पे रूल करेगा अपने इलाके में, लेकिन जब तक वो गवर्नर आपके प्रति वफादार लगता है, और अक्सर कर ये गवर्नर्स वफादार नहीं रहते थे, विद्रोह कर देते थे। बहरहाल यहाँ पे ओवरऑल आप देखोगे कि गोंडा के राजे नरसिंह राय ऑफ खेरला को यहाँ पे हराया। नरसिंह राय ऑफ खेरला ने अपनी बेटी शादी कर दी, ओवरऑल बहुत सारा सोना वगैरह दे दिया फिरोज बहमानी को और ओवरऑल इसकी सुजरैनिटी एक्सेप्ट कर ली। फिर आप देखोगे कि फिरोज शाह बहमानी ने देवरायवन की डॉटर से भी शादी की थी, ये तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया ही है। ओके, चूंकि देखिए ये राजे वगैरह की जो पोस्ट पे लोग बैठे होते हैं ना, इनके लिए बेटी बेटे का प्यार बहुत ज्यादा नहीं होता, इनके लिए एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिटिक्स बहुत बड़ी होती है। जो एक राजा होता है ना, राजा के लिए अपना सबसे बड़ा लोभ जो है वो उसकी सत्ता है, उसकी फैमिली भी बाद में आती है। मिडवल टाइम्स में जो राजा हुआ करता था उसके लिए उसकी सत्ता बड़ी चीज होती थी। जैसे आज के पॉलिटिशियंस के लिए बोलते हैं ना कि जान जाए पर कुर्सी ना जाए, उसी समय पे उस समय पे सत्ता बहुत इंपॉर्टेंट है। राजा नोबल सोचेगा कि भाई मेरा जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है वो नहीं आना चाहिए, भले मेरी फैमिली के एक दो मेंबर्स को मार कर दो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, दूसरे पैदा कर लेंगे, इस प्रकार की सोच थी। तो धीरे धीरे करके यहाँ पे फिरोज शाह बहमानी ने ओवरऑल अपने एक्सप्लॉइट्स को आगे बढ़ाने की कोशिश की। फिर फिरोज शाह बहमानी की विजयनगर के साथ भी लड़ाई हुई, जिसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में ऑलरेडी बात कर ली है। ये लड़ाई कृष्ण गोदावरी बेसिन को लेकर हो रही थी, ओवरऑल तुंगभद्रा दोआब को लेकर हो रही थी और मराठवाड़ा रीजन को लेकर हो रही थी, जो कि मैंने आपको पहले बताया। 1419 में Bahmani Kingdom को एक सेटबैक मिला जब देवराया वन ने फिरोज शाह बहमानी को हरा दिया। जब फिरोज शाह बहमानी यहां पे हारा, उस समय पे आप देखोगे कि फिरोज शाह बहमानी की सिचुएशन यहाँ पे वीक पड़ गई। अब अब तक Firoz Shah Bahmani advantages position में इसलिए था क्योंकि जो वारंगल का राजा था वो Bahmani Kingdom के साथ था और विजयनगर अंपायर एक तरफ हो रहा था। फिर बाद में विजयनगर अंपायर के देवराया ने मांडवली कर ली वारंगल के राजा के साथ। जब ये दोनों मिल गए तब भाई Bahmani Kingdom की पोजीशन कमजोर पड़ गई, फिरोज शाह बहमानी हार गया। जब फिरोज शाह बहमानी हार गया तो उसको एक कमजोर राजा की तरह देखा गया और इसके बाद गद्दी पर बैठेगा Ahmed Shah one. Ahmad Shah one Firoz Shah Bahmani का भाई था। इसको सेंट वली भी बोलते थे। सेंट वली क्यों बोलते थे? क्योंकि एक सूफी सेंट का भक्त था जिसका नाम था गेसु दराज। तो गेसु दराज नाम का एक सूफी सेंट था जिसका भक्त था ये कौन? आपका Ahmad Shah one. Ahmad Shah one ने अपने स्ट्रगल को कंटिन्यू रखा for the domination of the eastern seaboard in South India. ठीक है भैया, eastern seaboard in South India के डोमिनेशन के लिए ये जो Ahmed Shah था इसने अपने स्ट्रगल को कंटिन्यू रखा। लेकिन Ahmed Shah को गुस्सा था। किस पे गुस्सा था? वारंगल पे गुस्सा था। Ahmed Shah को वारंगल पे बहुत ज्यादा गुस्सा था। इसलिए गुस्सा था क्योंकि देखिए पिछले दो बैटल्स में पिछले दो बैटल्स में ओवरऑल यहां पे जो Bahmani Kingdom के राजा थे वो क्यों हारे थे? वो इसलिए हारे थे क्योंकि वारंगल ने विजयनगर एम्पायर का सपोर्ट किया था और लंबे समय से वारंगल Bahmani Kingdom के साथ था। तो Bahmani Kingdom के राजा Ahmed Shah को यह लगता था कि भाई इस वारंगल ने हमारी पीठ पे छुरा भौंका है, तो इनको हम जरूर हराएंगे ससुरों को। तो ओवरऑल यहां पे बहमानी सुल्तान के हारने की वजह समझी गई वारंगल को, और कुल मिला के Ahmed Shah ने अपने अंदर एक ग्रज पकड़ रखी थी कि भाई इस वारंगल को हराऊंगा, ये धोखेबाज है। और इसी वेंजियंस को, इसी बदले की आग को बुझाने के लिए समय पड़ने पे Ahmed Shah ने वारंगल के ऊपर अटैक किया, उसके रूलर को एक बैटल में मार दिया और उसकी ज्यादातर टेरिटरीज को कब्जा लिया। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे चीजें प्लान की गई थी कि समय पे विजयनगर एम्पायर इंटरवीन ना कर पाए और इस चीज में सक्सेसफुल हो गया आपका Bahmani Kingdom. और अब यहाँ पे बिदार भी कंट्रोल में आ गया था, किसके? आपके इस पर्टिकुलर रूलर Ahmed Shah के। तो पहले अगर आप देखो, समझिए, पहले अगर आप देखें तो जो कैपिटल थी वो थी आपकी दौलताबाद। दौलताबाद से बिरार पे कब्जा किया। जो बिदार था वो बिदार वारंगल के पास था, वो बिदार भी अब आप कह सकते हो बिदार एक्चुअली में वारंगल के बहुत पास था। तो अब वारंगल पे कब्जा किया है तो अपनी राजधानी जितनी ज्यादा वारंगल के पास रखेंगे उतना ज्यादा ही वारंगल के ऊपर कंट्रोल करके रखना अच्छा होगा, क्योंकि वारंगल के राजा को हरा चुके हो लेकिन विजयनगर एम्पायर का खतरा अभी भी है। तो अपनी कैपिटल को गुलबर्गा से शिफ्ट करके लेके आया बिदार। कौन? Ahmed Shah. क्यों? क्योंकि भाई उसको अपने रूल को कंसोलिडेट करना है और रूल को कंसोलिडेट करने के लिए अपनी कैपिटल को किसी एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन में बनाना पड़ेगा जहां से हर डायरेक्शन में मैनेजमेंट इक्वल तरीके से किया जा सके। उसके बाद आप देखोगे कि मालवा, गोंडवाना और कोंकण, इन तीनों इलाकों की तरफ पे अटेंशन जाएगा Ahmed Shah का। कोंकण इस तरफ पड़ेगा, मालवा आपका गुजरात के साइड का इलाका है और गोंडवाना भी है जो डेक्कन प्लेट्यू के आसपास का इलाका है, इसको आप कह सकते हो। फिर बात आ जाते हैं हम लोग Mahmud Gawan पे। तो अभी तक हमने फिरोज शाह बहमानी की बात की, कुछ हद तक उसके भाई Ahmed Shah की बात की। अब हम बात करेंगे Mahmud Gawan की। Mahmud Gawan भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर था इन द बहमानी पॉलिटिक्स। देखिए, जब ये वारंगल हार गया Bahmani Kingdom, मतलब वारंगल हार गया, Bahmani Kingdom जीत गया, Bahmani Kingdom ने वारंगल पे पूरा कब्जा कर लिया। फिर से जो साउथ इंडिया में बैलेंस ऑफ पावर था वो किसके फेवर में चला गया? आपका Bahmani Kingdom के फेवर में चला गया। Bahmani Kingdom धीरे धीरे एक्सपेंड करने लगा। एक्चुअली में वारंगल की जो टेरिटरी थी वो काफी की टेरिटरी थी, काफी स्ट्रेटेजिक टेरिटरी थी। इस टेरिटरी में जिस पर कंट्रोल था उसका ईस्टर्न सी पोर्ट्स पे कंट्रोल था। तो वारंगल के कंट्रोल के लिए अक्सर कर विजयनगर और आपके ये Bahmani Kingdom आपस में लड़ते रहते थे। अब यहां पे जो Bahmani Kingdom है ये एक्सपेंड होगा और इसके एक्सपेंशन में एक इंसान बहुत मेजर रोल प्ले करेगा और वो था Mahmud Gawan. Mahmud Gawan खुद सुल्तान नहीं था, he was the prime minister. Peshwa जो होता है ना मराठी में पोस्ट जो होती है मराठाज में, प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट थी Mahmud Gawan के पास।
Mahmud Gawan की अर्ली लाइफ के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है। ऐसा बताया जा रहा है कि he was an Iranian by birth और शुरुआत में एक ट्रेडर था। इसको सुल्तान से इंट्रोड्यूस किया गया, सुल्तान का ये फेवरेट बन गया और इसको टाइटल दिया गया मलिक उत्तुजर। प्राइम मिनिस्टर बना, पेशवर बना। अगले 20 सालों तक Mahmud Gawan ने अफेयर्स ऑफ द स्टेट को डोमिनेट किया। उसने Bahmani Kingdom को एक्सटेंड किया by making further annexations in the east. फिर भाई Bahmani Kingdom की जो ताकत थी ना, वो Mahmud Gawan के साथ, Mahmud Gawan के समय पे काफी ताकतवर हो गई थी। भाई इसने ईस्ट में तो एनेक्सेशंस किए ही थे, तो मतलब अगर ये इंडिया है और अगर ये बहमानी टेरिटरी है तो ईस्ट में तो घुस ही रहा था, इस तरफ भी ये घुसना शुरू हो गया। ओवरऑल जो विजयनगर के डोमिनियंस थे इसमें भी इसने एंट्री मारी। सबसे पहले तो कांची तक की जो विजयनगर की टेरिटरीज थी यहाँ पे रेड्स मारनी शुरू कर गई, घुसती थी बहमानी आर्मी, काफी तोड़फोड़ मचाती थी, जितना हो सकता था उतना कब्जाने की कोशिश करती थी। फिर आप देखोगे कि जो वेस्टर्न कोस्टल इलाके थे डबोल के और गोवा के आसपास के, इसको Mahmud Gawan ने एनेक्स करवा दिया इन Bahmani Kingdom. ये विजयनगर एम्पायर की टेरिटरीज थी और धबोल और गोवा मेजर पोर्ट थे विजयनगर एम्पायर के, जिनके ऊपर कब्जा कर लिया Bahmani Kingdom ने। और ये Bahmani Kingdom की एक बहुत बड़ी जीत थी और विजयनगर एम्पायर की बहुत बड़ी हार थी। अब ये विजयनगर एम्पायर हार कैसे गया, अपने आप में इतना ताकतवर एम्पायर इनको कैसे हार गया, इसके बारे में अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे। विजयनगर एम्पायर की लॉस कैसे हुआ, ये भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हालांकि इन पोर्ट्स के हारने की वजह से विजयनगर एम्पायर को काफी नुकसान हुआ। गोवा और डभोल पे कब्जा करने चलते अब जो ओवरसीज ट्रेड था थ्रू गोवा एंड डभोल, वो फिर बहमानी के हाथ में चला गया था। और ट्रेड से अक्सर कर आप कहते हो कि प्रॉस्पेरिटी आती है। जब ट्रेड अच्छा होगा, आपके ट्रेड लिंक्स अच्छे होंगे, प्रॉस्पेरिटी आएगी, पैसे आएंगे, और उससे फिर आप अपनी इंटरनल स्ट्रेंथ को और मिलिट्री स्ट्रेंथ को भी बढ़ा सकते हो। तो ईरान इराक के साथ जो ट्रेड था through Goa and Dabhol port, वो हाथ में चला गया था Bahmani Kingdom के। इंटरनल ट्रेड और मैन्युफैक्चरिंग भी Bahmani Kingdom के समय पे बहुत तेजी से बढ़ रही थी, Bahmani Kingdom स्ट्रांग हो रहा था। फिर आप देखोगे कि जो नॉर्दर्न फ्रंटियर था Bahmani Kingdom का, उसको भी सेटल करने की कोशिश की Mahmud Gawan ने। जो मालवा का किंगडम था, जिसको खालजी रूलर्स राज कर रहे थे, ओवरऑल ये जो खालजी रूलर्स थे वो गोंडवाना, बेरार और कोंकण के लिए लड़ रहे थे। अब देखिए, अगर आप ओवरऑल ये इलाका देखो, इधर फैला है आपका Bahmani Kingdom, इसके ऊपर चले जाओगे तो आ जाएगा आपका मालवा किंगडम। और ये जो मालवा किंगडम था और Bahmani Kingdom था, ये बहुत सारे किंगडम्स के लिए लड़ाई कर रहे थे। एक तो ये लड़ाई कर रहे थे किसके लिए? ये लड़ाई कर रहे थे कोंकण के इलाके के लिए, कोंकण का इलाका जो पूरी की पूरी ये जो कोंकण की कोस्टल बेल्ट है। फिर ये लड़ाई कर रहे थे बेरार के लिए, गोंडवाना के लिए। बेरार की लोकेशन मैं आपको दिखा चुका हूं। अब ओवरऑल इस पर्टिकुलर इशू को सुलझाने की जरूरत थी, क्योंकि Mahmud Gawan जानता था कि साउथ में विजयनगर अंपायर से लड़ाई होनी ही होनी है। विजयनगर अंपायर पलट के जवाब देगा ही देगा वारंगल के चलते।
तो Bahmani Kingdom बहुत कमजोर पड़ जाएगा अगर वो साउथ में विजयनगर एम्पायर से लड़ने लगा और नॉर्थ में ये मालवा से लड़ने लगा। तो यहां पे एक परमानेंट सॉल्यूशन की जरूरत थी। ये बात पता थी किसको? Mahmud Gawan को। तो Mahmud Gawan ने नॉर्दर्न फ्रंटियर को शांत करने की कोशिश की। Ahmed Shah वन के रूल के समय पे जो मालवा का किंगडम था ना, ये खलजी रूलर्स के हाथ में था। ये लोग गोंडवाना, बेरार और कोंकण पे बादशाह साबित करना चाहते थे। यहां पे जो गुजरात के राजा थे, मालवा के बगल में ही आपका गुजरात है, तो गुजरात के रूलर्स, मालवा के रूलर्स और इधर आ गया Bahmani Kingdom. अब ये तीन रूलर्स यहां पे निकल रहे हैं। ये जो गुजरात के रूलर्स थे ये Bahmani Kingdom के फेवर में थे और मालवा का रूलर बिल्कुल Bahmani Kingdom के अपोजिट में था, क्योंकि मालवा का रूलर कुछ उन इलाकों पे कब्जा करना चाहता था, बेरार, गोंडवाना, कोंकण, जो कि ओवरऑल किसके इलाके में आते थे? Bahmani Kingdom के इलाके में आते थे। तो ठीक ठाक कॉन्फ्लिक्ट हुआ यहाँ पे। और कुल मिला के अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो आपका Mahmud Gawan था उसने बोला कि ठीक है भाई, ये जो गोंडवाना में खेरला नाम की जगह है, ये खेरला हम मालवा को दे देंगे। तो जो खेरला नाम की जगह थी, मालवा को बोला गया कि तुम ये रखो। तो जो मालवा खलजी रूलर्स और मालवा थे उनको बोला ठीक है भाई खेरला तुम्हारा। लेकिन at the same point of time जो बेरार नाम की जगह थी, बहमानी ने बोला कि जो बेरार नाम की जगह ये हमारी होगी। तो यहां पे एक डील स्ट्राइक करके बहमानी रूलर Mahmud Gawan ने कोशिश की कि बेरार आ गया बहमानी के पास, खैरला आ गया मालवा के पास, चीजें सॉर्ट आउट हो गई, आपस में एक दूसरे से लड़ेंगे नहीं। लेकिन भाई ये जो मालवा के खलजी रूलर्स थे ये शांत नहीं बैठ रहे थे। ये जो महमूद खलजी रूलर था आपका मालवा का, इसकी गंदी नजर थी बेरार के ऊपर, ये बेरार के ऊपर कब्जा करना चाहता था। तो अब ये जो महमूद खलजी था, he was fighting over Berar. किससे फाइट कर रहा था? तो फाइट कर रहा था ये Bahmani Kingdom के साथ। ठीक है भाई। तो this Mahmud Khalji was waging battle with Bahmani kingdom over Berar. Simple, ठीक है भाई। और इस ये जब लड़ाई हुई ना, तो महमूद खलजी लड़ रहा था किससे? Bahmani Kingdom से। महमूद खलजी को हराने में बहमानी की किंगडम की मदद की किसने? गुजरात के रूलर्स ने। और उस समय पे जो गुजरात के रूलर्स थे ये हिंदूज थे। तो इसके बेसिस पे एक चीज बताई है हिस्टोरियंस ने। हिस्टोरियंस ने बोला है कि यहां पे आपको दो मुस्लिम्स आपस में लड़ते हुए नजर आएंगे। अक्सर कर हिस्ट्री को जब एक रिलीजियस एंगल से देखने की कोशिश की जाती है तब दिखता है कि मुस्लिम्स के अलग इंटरेस्ट थे, हिंदूज के अलग इंटरेस्ट थे, मुस्लिम्स एक साथ रहते थे, हिंदूज एक साथ रहते थे, ये आपस में नहीं लड़ते थे। हमें न्यूमरस एग्जाम्पल्स मिलते हैं इंडियन हिस्ट्री में जहां पे एक हिंदू राजवाड़ा एक हिंदू रजवाड़ा से लड़ता नजर आएगा और एक मुस्लिम रजवाड़ा एक मुस्लिम रजवाड़े से लड़ता नजर आएगा। जैसे यहाँ पे महमूद खिलजी ऑफ मालवा ये बेरार को लेके Bahmani Kingdom से लड़ रहा था और Bahmani Kingdom भी मुस्लिम्स के कंट्रोल के अंदर था। तो यहाँ पे मुस्लिम्स वर्सेस मुस्लिम्स हो रहा था, ठीक है। और गुजरात के जो हिंदू रूलर्स थे वो मदद कर रहे थे Bahmani Kingdom की, किसको? महमूद खलजी को हराने में। तो कुल मिला के यहाँ पे जो पॉलिटिक्स थी वो क्लियर कट सिर्फ धर्म पे बेस्ड नहीं थी, यहाँ पे और बहुत सारी चीजें थी जैसे पॉलिटिकल और स्ट्रेटेजिक कंसीडरेशंस, ट्रेड और कॉमर्स के ऊपर कंट्रोल होना, ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट कॉजेस हुआ करते थे कॉन्फ्लिक्ट के।
प्लस यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहे थे और साउथ इंडिया में जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहे थे वो एक दूसरे के साथ बिल्कुल सेग्रीगेटेड नहीं थे। मतलब ये जो नॉर्थ इंडिया के जो किंगडम्स थे, जो कि आप कह सकते हो कंपेरेटिवली नॉर्थ इंडिया में थे, जैसे कि फॉर एग्जांपल मालवा और गुजरात, ये कंपेरेटिवली आप कह सकते हो नॉर्थ इंडिया में। तो अगर आप ये इंडिया का नक्शा बनाओ तो गुजरात इधर हो गया, मालवा इधर हो गया, तो ये कंपेरेटिवली आपका नॉर्थ इंडिया में आते हैं। फिर अगर आप उड़ीसा की बात करो तो इधर अगर बंगाल है तो उसके जस्ट नीचे उड़ीसा है, तो उड़ीसा, मालवा, गुजरात ये कंप्लीटली साउथ इंडिया में नहीं है, साउथ इंडिया से थोड़ा ऊपर नॉर्थ इंडिया में आते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर डोमिनेंस थे वो नॉर्थ इंडिया की पॉलिटिक्स में तो इन्वॉल्व थे ही, ये साउथ इंडिया की पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व हो रहे थे। ओके, ये जो कोरोमंडल कोस्ट था, इस कोरोमंडल कोस्ट के रिच रिसोर्सेज को कब्जाने के लिए जो उड़ीसा का अंपायर था ये भी डाउनवर्ड्स आने लगा। ये उड़ीसा के रूलर यहां से लेके यहां तक पहुंच गए आपके। ओवरऑल बहुत हद तक साउथ इंडिया में उड़ीसा के रूलर्स आ गए थे 1450 के बाद, मदुरई तक इनकी टेरिटरीज पहुंच गई थी, कृष्णा रिवर तक पहुंच गए थे ये उड़ीसा वाले। और ये उड़ीसा जो रेड्स हुई ना, उड़ीसा अंपायर की जो रेड्स हुई ना, जब ये इस इलाके में पहुंचेंगे तो ये इलाका किसका है? विजयनगर अंपायर का। विजयनगर अंपायर में भी एंट्री मारेंगे तो विजयनगर अंपायर वैसे ही Bahmani Kingdom से परेशान है, ऊपर से यहाँ पे रेड्स हो रही है किसकी? आपकी उड़ीसा के रूलर्स की। तो विजयनगर अंपायर और कमजोर होने लगा यहाँ पे उड़ीसा के एक्सप्लॉइट्स के चलते। और विजयनगर अंपायर के कमजोर होने की एक और मेजर वजह थी, हुआ ये कि ये जो देवराय टू नाम का रूलर था ना विजयनगर अंपायर का, ये खासा कर स्ट्रांग था। जब ये देवराय टू मरा उसके बाद जो किंगडम था वो ओवरऑल बहुत सारे छोटे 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 क्या मतलब जो भी आप कह सकते हो इंटरनल डिस्कॉर्ड था, ये रूलर्स आपस में लड़ने लगे विजयनगर अंपायर वाले। इसको मैं अगली वीडियो में प्रॉपर तरीके से बात करूंगा। कुछ नोबल्स ने अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया, कुछ गवर्नर्स ने अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया। जो विजयनगर अंपायर की सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल था वो पूरा टूट गया था। खैर उसके बारे में बाद में बात करेंगे। Mahmud Gawan पे आ जाते हैं। Mahmud Gawan ने बहुत सारे इंटरनल रिफॉर्म्स भी किए हैं यहाँ पे। उसने किंगडम को आठ प्रोविंसेस में तोड़ा, जिनको आप तारफ भी बोलते हो, और हर तारफ को गवर्न करता था एक तारफदार। जो सैलरीज होती हैं और ऑब्लिगेशंस होते थे नोबल्स के वो फिक्स्ड होते थे। 500 हॉर्स के एक कंटिजेंट को मेंटेन करने के लिए एक नोबल को तनख्वाह दी जाती थी 100,000, 1 लाख हुन्स पर ईयर की। और ये जो सैलरी थी ये पैसे में भी दी जा सकती थी और उनको जागीर भी दी जा सकती थी। और अगर जागीर दी जाएगी तो जागीर पे जो रेवेन्यू कलेक्शन का काम है वो जागीरदार करेगा, ठीक है, यानी कि तारफदार करेगा, और वो तारफ उसी पैसे में से पूरा करेगा अपना हॉर्सेस वगैरह को और सोल्जर्स को मेंटेन करने का खर्चा, ठीक है। तो ये सब चीजें आपने यहां पे देखी। फिर भाई एक ट्रैक्ट ऑफ लैंड, जिसको कभी-कभी खालिसिया भी बोला जाता था, इस ट्रैक्ट ऑफ लैंड को हर प्रोविंस में बिल्कुल सुल्तान के एक्सपेंसेस के लिए अलग रखा जाता था कि यहाँ पे यहां से जो पैसा आएगा वो सुल्तान के पास ही जाएगा, किसके? Bahmani Kingdom के। कुल मिला के लैंड को मेजर करना और एक लैंड पे एक कल्टीवेटर स्टेट को कितना पैसा एज अ टैक्स देगा, इस बात को फिक्स करने की भी प्रैक्टिस यहाँ पे देखी गई। फिर Mahmud Gawan आर्ट का भी पैटर्न था। इसने एक जबरदस्त मदरसा बनवाया था और मतलब एक मदरसा जो टीचिंग के लिए कॉलेज होता था इसको बनवाया था अपनी कैपिटल बिदार में। और यहाँ पे इसने डेकोरेटेड टाइल्स लगवाई, तीन स्टोरी बड़ी बिल्डिंग थी, इसमें हजार टीचर और स्टूडेंट्स रहा करते थे, इनको फ्री के कपड़े और खाना वगैरह फ्री दिया करता था। जो बड़े-बड़े स्कॉलर्स थे उस समय के ईरान इराक के, वो भी इस मदरसों में आके पढ़ाया करते थे, पढ़ा करते थे। ये सब ईरान इराक इतनी दूर दूर से आए हुए थे। Bahmani Kingdom के अंदर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, वो थी स्ट्राइफ अमंग्स नॉबल्स। इनके जो नॉबल्स थे ना, ये बटे हुए थे। इसमें एक तो थे लॉन्ग एस्टैब्लिश्ड डेक्कनीज और दूसरे थे न्यू कमर्स who were foreigners. तो मैंने आपको बताया था कि Fizur Shah Bahmani के समय पे ही बहुत सारे जो डेक्कनी ब्राह्मण्स थे वो इनकी सर्विस में थे और कुछ डेक्कनी नॉबल्स भी थे, मुस्लिम्स ही थे वो ज्यादातर, लेकिन वो काफी ताकतवर थे एडमिनिस्ट्रेशन में। लोकली इन नॉबल्स की बहुत चलती थी। At the same point of time Firoz Shah Bahmani, Ahmad Shah, Mahmud Gawan, इन सब ने बहुत सारे जो लर्नेड नॉबल्स थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, रसूखदार लोग थे, इनको इराक, ईरान, अफगानिस्तान, पर्शिया जगह जगह से बुलवाया था। तो दो ग्रुप्स बन गए थे, एक ग्रुप जो लोकल वहीं का था, डेक्कन का था, और एक ग्रुप जो बाहर से आया था। अब जो ग्रुप बाहर से आया था उसको अपने मेटल को यहां पे प्रूव करना था और बाहर से आने वाले ग्रुप को जो लोकल ग्रुप है वो पसंद नहीं करेगा। Mahmud Gawan था, ये एक न्यू कमर था और ओवरऑल डेक्कनीज का कॉन्फिडेंस इसके लिए जीत पाना काफी मुश्किल था। इसलिए आप देखोगे कि अक्सर कर Mahmud Gawan की जो डेक्कनी के लोकल नॉबल्स थे उनसे बनती नहीं थी। इसने कंसीलिएशन की पॉलिसी फॉलो करने की कोशिश की। कंसीलिएशन मतलब कि सबके साथ बना के चलो, किसी के साथ लड़ाई मत करो। लेकिन ओवरऑल पार्टी स्ट्राइफ बहुत थी। जो डेक्कनीज थे वो लगातार इसके अगेंस्ट षड्यंत्र कर रहे थे, चालें चल रहे थे। ये जो Mahmud Gawan था ये आउटसाइडर था, इसने बनाने की कोशिश की बट उतना बन नहीं पाया। और ये जो डेक्कनी सुल्तान थे ये भी काफी ताकतवर थे। तो एंड में आप देखोगे कि ये डेक्कनी सुल्तानों ने, ये जो डेक्कनी नॉबल्स थे, इन नॉबल्स ने सुल्तान को भड़का दिया और सुल्तान ने इसको एग्जीक्यूट कर दिया। किसको? Mahmud Gawan को। Mahmud Gawan को जब एग्जीक्यूट किया गया 1482 में, 70 साल का था ये। और इसके मरने के बाद पार्टी स्ट्राइफ और ज्यादा इंटेंस हो गई, और ज्यादा ये Bahmani Kingdoms आपस में लड़ने लगे। एक्चुअली में बहमानी के नॉबल्स आपस में लड़ने लगे और इस लड़ाई में से बहुत सारे गवर्नर्स ने बोला हम इंडिपेंडेंट हैं, हम सेंट्रलाइज रूल को नहीं मानते। और Bahmani Kingdom के अंदर से बहुत सारे छोटे छोटे किंगडम निकले। एक गोलकोंडा निकला, एक बीजापुर निकला, एक अहमदनगर निकला, एक बेरार निकला, एक बेदार निकला। ये भी अपने आप में बहुत पावरफुल थे। और सोचिए जब ये कंबाइंड रहे होंगे तो Bahmani Kingdom कितना ताकतवर रहा होगा। और आगे आने वाले समय में अहमदनगर, बीजापुर और गोलकोंडा, ये तीन किंगडम एक बहुत मेजर रोल प्ले करेंगे डेक्कनी पॉलिटिक्स में। और फाइनली ये आपके मुगल एम्पायर में मिल जाएंगे।
ये जो Bahmani Kingdom था, अगर इंडिया का मैप है, नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच में कनेक्ट की तरह काम करता था ये Bahmani Kingdom. ओके, जो भी इनके कल्चरल ट्रेड्स थे वो सक्सेसर स्टेप्स स्टेट्स ने अडॉप्ट किए। मुगल एम्पायर ने भी, मुगल कल्चर ने भी Bahmani Kingdom से बहुत कुछ पकड़ा है। तो ये तो हमने बात की Bahmani Kingdom के बारे में, Mahmud Gawan के बारे में, और ओवरऑल कैसे ये Bahmani Kingdom टूट गया बहुत सारी अलग अलग प्रिंसिपैलिटीज में। अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे climax of the Vijayanagar empire and its disintegration के बारे में और state and economy under Vijayanagar के बारे में। और फाइनली फिर पोर्तुगीज के एडवेंट की बात की जाएगी। पोर्तुगीज के एडवेंट के बाद हम लोग देखेंगे, मतलब फाइनली पार्ट है चैप्टर का, Portuguese impact on Indian trade, society and politics, और फिर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा, ज्वाइन बटन जरूर दबाएं दबा सके तो, और चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।